नमस्कार दोस्तों आप सभी लोगों का फिर से स्वागत है नूरगड़ फाम के पार्ट फोर के अंदर और इस बीडियो के अंदर हम आपको दिखाने वाले हैं देवरतन गोड़ा और दो और गोडिया तो सर नमस्ते कैसे हो तो सर मैं सबसे पहले जानना चाहूंगा कि अभी हमारे सामने जो देवरतन गोड़ा फुल एटिटूट के साथ में खड़ा हुआ है तो इसका बाप कौन है देवरतन का यह देवरतन गोड़ा जी बहुत अच्छा गोड़ा है बहुत मश्बूत है मलब प्योर मारवडी पावन भी काफी मश्यूर गोड़ा रहा है तो बलाड लाइन बहुत अच्छी है इसकी और वो गोड़े के स्ट्रेक्चर में भी देखो ना आप इसमें भी जलकती है इसकी आप नेक देखो कितनी बड़ी है और कितनी पतली है और इसका प्रपर फेज भी आंकें फोर हैड और इसकी नेक और इसकी बाडी लाइन इसका बिलकुल देखने से लगता है कि बिलकुल प्योर मारवड़ी गोड़ा है इसका मार्किंग बहुत अच्छी है देखो इसकी अच्छा पूरा खुला पटा है इसके मजबूती देखो इसके पाउं देखो कितने मजबूत हैं इ बहुत अच्छी ब्रीडिंग करें जो जो गोड़ा मशूर होता है स्टालिग है उसका तो ब्रीडिंग में पर्फेक्ट इसका अभी बच्चा मिल्क टीद में ब्रहम देव है वह भी तिलवाडा शो में नंबर किया उसने और इसके और दो तीन बच्चे में आपको दिखाऊ स्टायब कारे नमबर इनर नहीं कह सकते प्रीडिस्टन तो इसकी ठीशन थर्ड पजीशन यह की पहले तिलवाडवाडा शूमेंर उसकी ress meanti the दर्ट पुजिशन आई फिर फ्रीड कोड़ला शो भी और स्टाड गलोरी शो भी अच्छे जो है वहां बिन इसने फिर प्रशीन करी मेरे साब भी लगाया था मेरे साब से हां बिल्कुल लगाया दोफ दूट दिके पता चलता है तो ह bend occasion किया इसमें जैफीर में जैपूर में जीएपुर में वहां पंळिस के बीड़े थे पुलिस के भीड़े थे सबी में जैटर प्टिंड किया वह भी सुनों भो जबती से किया थाइस of उसने सीधा 40 km में त्यार कर दिया तो जब के चाहिए यह था कि 20 km गुड़ा बागता है फिर उसको 3,30 गेंटे की ब्रेक होती है तो द्वारा भी 20 km बागता है इसने सीधा 40 km पर त्यार कर दिया गुड़ा और जब और रेस हुई तो उसी सपीड से चला तो वो बूर रहा थे इसके मेरे को गनेगी कि अगर मैंने 20 20 वाली कराया होता इसकी तियारी तो शायद यह गड़े जिन नहीं पहली बारी उतारता था नहीं जानकरी तो पर फ़ल्कुल बिल्कुल जान रहा था इसको को मेरे पास गोल्डन रॉक की बच्ची आएंगी हमारे पास देवराज के तो लोगों का भी क्रस्ताइब और हमारा कुड़ का वी आगे तो हमें हमारे लिए दो साल अपने ख्ली हो गये तो हर लेक सबसे बड़ी प्रॉब्लम आती है कि बंदे भग जाते हैं या फिर बंदे आते हैं तो इसके बारे में आपके साथ में भी ऐसा एक्सप्रियेंस रहा देखो सारे बंदे एक जैसे नहीं है कुछ बंदे अच्छे भी कुछ वैसे भी हैं पर होता क्या है कि गलत चीछ को लोग जादा देखत हैं कि बेर्जुकरी बहुत है तो यह जिसने भी कोश करी वैसे तो मारवाडवे गोड़ों के लिए बहुत काम हुआ मारवाड़ी संस्ता भी हुआ और मौट थाके मारवाड़ी गोड़ों को अजी बिल्कल अपकिया और सालसात उन्हों नहीं जो लड़की की जो sportsmen है जो horse lovers हैं उनको बहुत एक अच्छा रस्ता दिखा दिया के यार सारे इंडिया में गोड़े जाएंगे महरवड़ी गोड़े पंजाम में भी गुजरात में भी माराइक्टर में भी तामलनाडू में तो राजसानी लेवरी लोग रखना पसंद करते हैं क्योंकि इनक देखो बहुत अच्छी इनको काम आता है बहुत अच्छी टेक केर करते हैं क्योंकि इनके बलड में गोड़ा तो लेकिन यह बहुत बार गलतियां कर जाते हैं गलती कोई एक दो बंदे करते हैं उसका खम्याजा सभी को बुकतना पड़ता है अभी पीछे मेरे बार में भी बिदकने लग गया तो उसको कंट्रोल करने के लिए हम प्रेक्टस करवाते थे तो वह प्रेक्टस के लिए मैंने एक और अच्छा लड़का जो ट्रेनर था उसको बलवाया था तो यह मेरे बाले लड़के स्टेंड लेगे जहां तो यह रहेगा जहां हम रहेंगे मैं कहा यह तो कोई बात ना हुई और ऐसे कोई लेवर मालक को ऐसे दबका मारे जहां ऐसी बात करे तो फिर मालक मूर की होगा जो उसको रखेगा तो मालक के मताबक लेवर को चलना चाहिए जहां अफसर के मताबक मलाजम को चलना चाहिए बाब के मताबक बेटे को चलना चाहिए माल कुल एक चीज और बोलना चाहूंगा कि अंकल के वहां पर ऑग वीडियो में बोल रहा हूं क्योंकि मेर को लगता है कही नहीं कहीं और भी दूसरे लोगों को करना चाहिए कि पर गोड़ा कभी नकभी खुट और पर गोड़े की चोट पता है अगर तप और तीक ठाक जागा पर लग जाए तो मेरे को लगता है कि एमुलेंस बुलाने ही जुरतिनी है पिर रिस्तेदारों को भी बुलाना पड़ता है तो अंकल जुसे बंदे का आपने टीटमेंट वगएरा करवाया तो क्यों करवाया आप आप औरों की तरह यह बोल देते हैं ना अपने घर जा पर द जो लेबर है वो इनसान का बच्चा यार जानवर के बच्चे से तो हम प्यार करते हैं बच्चों की तरह तो जो इनसान का बच्चा उसको टेक केर कर रहा है हमारा जो खुशी है मन की गोड़े को देखके उसको बनाए रखने में यह जो राजस्तान वाले लड़के पंजा राइन करना में पर बजल म्कोथ होगः सब्सक्राइब करता हुए और प्रे कि शेये जोंगी करने रूब करहाño तो लूट को अगर मेरे घर में कोई अग्सीडेंट हो जाय Istokा का जैसा हमने हो रड़े इस वैग्ट के में किसी मिलाजम का नक्सान हो जाए तो मालक की जुम्हेदरी है उसको टे केर करना तो मैंने उसका एलाज करवाया प्राइवेट ऑस्पिटल से करवाया जैसे मैं अपने घर के मेंबर का कुछ पया हूँ तो ॉसके करवाया और बापडम से को यहाакс जको मिलता है किसी बच्चे को दबाई देनी है किसी की माशहाब गोडे की तो इनको बोल seven का मडे कम करवसे आजặंगी तों कि इनको बेखने वाले थे आज्या करवान फाली कि पूंसे करते हैं और बहुत सारे आज से होते रहते हैं तो आप लोग भी इनको ऐसी ट्रीट करें जैसे अपने घर की तरह क्योंकि आपके करोड़े रुपे के गोड़ों की यह देखवाल करते हैं तो अगर आपका गोड़ा इनको चोट पहुचा देता तो आपका भी फरज बनता कि इनके लिए कुछ करें बिल्कुल बांता जी लेकिन यह भी एक मैं कहने मैं से देना चाहूंगा अपने बच्चे जो अपने लेवर वाले लड़के हैं गोड़ों को देखवाल करने वाले उनको भी मैं कहना चाहूंगा कि जैसे मालक आप से दिल से प्यार करता है आपकी ट सब का सबन तेल सब कुछ वरी उसका पूरे का पूरा सेलरी उसको मिलता है और सेलरी भी मैं ठीक ठाक देता हूं अच्छी सेलरी देता हूं ठीक है ना जी क्योंकि मेरा क्या रहता है अभी देखो ना गोड़ों को तो हम गी डालते हैं है ना जी अच्छी खराक देते हैं त को गोडी लेकर आता है उसके लिए भी बनाते हैं तो पूरा गैस्टा उस चलता है और प्रॉपर कुक है प्रॉपर हमारा वो चलता है खाने का सारा बंदुबस्त और एक तरह से हमारे तो जहां 24 आवर लंगर चलता है कोई भी आए कोई इदर से रास्थान से गुजरात से प तो रहते हमारे पास है खाना हमारे पास काते हैं रहते हमारे पास है यह बोलने की बात नहीं है दिल से खुशी होती है दिल से कोई आता है हमारा तो उसका टेकर करना भी तो हमारा फर्ज बनता है तो अंकल अगरब मैं बात करूँ हमारे सामने जो अभी दूसरी और गोडी के लिइन का नाम ?"कृ закон रौण अखी गोड़ी है, इससे अबनाहे हो स्टीकिर तैयर कि कितनी बड़े साइज की गोड़ी है। बोट अच्छी स्थूड़ी स्टाइज गोड़ी कि मंडवाला अबलग गोड़ा उसकी बच्ची है जै और बहुत अच्छी अभी इसने गोल्डन रॉग से बच्चा दिया आप देखो कितना अच्छा बच्चा कितना मजबूत है बच्चा मतलब देखो आप इसकी उम्मर क्या होगी होगी गोडी की अभी गोडी तो अभी चार चुरू करी है मेरा आदा इंच चौनसट की हो जाएगी एक दो साल में और अभलक गोडी तो अबलग अभलक और इसलिए रखी है जी बड़े स्टेक्चर की बड़े साइज की गोडी है गोडे में हमारे में ब्रीक्यां बहुत हैं तो अभी बच्चा देखो इसने कितना है जहीं करें सो भगारा कि नोगरा इसने में जर्क गशनों लोग की मेरे को लगता यंद में भरांतिया पहलती है असल में प्रदीव बहूं आप हो मैं हूँ अपने गर में कोई शादी बया हो कोई बड़ा फंक्शन हो तो हम पूरे दिल से उसका अरेंजमेंट करते हैं करते हैं कोई रिष्टा डालते हैं किसी के साथ किसी को बलाते हैं तो अपने लिए अच्छा करते हैं तो जो रिंग कराते हैं लोग जो इसको गो वेवाले मिलकर करते हैं, तो जो ज़गमेंट की बात करते हैं, मेरा ख्याल नहीं है के ज़गमेंट में कोई बहुत ज़दा कोई गडबडी हो जाए, हो जाए तो मैं यह कह छोगा किसी के साथ बहुत अच्छा इंडरस्टेंग हो तो उनी की कोई नंबर आलतू-फालतू वो दे दे पहली बात तो यह होता नहीं है क्यों नहीं होता क्यूंकि बहुत पबलक होती है साइड में बैठे जब कुछ गल्त जजिंग होती उसी वक्त रोला पड़ जाता है तो मार्किट खराब लेकिन उन्होंने ओल वेल नेक्टिव बात करनी है मैं उनको बिंती करना चाहता हूं भाई लोगो यह चो जो हो रहे है ना जी उसकी वज़ा से ही मारा मारवडी गुड़ा है और तो कोई दूद तो यह देता नहीं है ठीक है जी स्वारी अभी करने का टाइम नहीं है बढ़ाने के लिए और दुनिया को दिखाने के लिए शो ही एक जडिया है गोडों को प्रमोट करने का मैं बिंती करता हूं सब लोगों को कि अच्छे चो लोग करवाएं और जो लोग अच्छा चो करवा रहे हैं उनकी नेगटिविटी परचार आप मत करो नेगटिव पर जिन्होंने कुछ अपने घर में पैदा करना नहीं है उसकी टोपी उसके से डालनी है वो कभी ना कभी कुछ ना कुछ गल्ट कर जाते हैं जो अच्छे ब्रीडर जाजे हैं वो कभी कभी गल्ट नहीं करेंगे क्योंकि उनको अपनी इज्जत की अपनी उनको सारा जो एना एक रिस्पोंसिबिल्टी रहती है पर वही बात आ जाती ना उन दलालों की वज़े से वो जो में अच्छे जजे वो भी बदनाम हो जाते हैं हो जाते हैं दलाल भी कोई मैं यह नहीं कहता कि बहुत ज़्यादा कुछ गड़ कर जाते हैं एक इतना इंट्रस्ट होता है यार अगर करेगा तो सभी जजुँगों को पता चल जाएगा बाग्यों को िये तू गल्त किया तो उसके बहुत कुछ सुधार देखने के लिए मैंने देखा बहुत सारा हुआ अगर हम बोल देखने के लिए मिला और बहुत अच्छा लगा स्टार्ड गलोरी शो नेशनल लेवल का शो है जी बिल्कुल और जो ब्रीडर इसको चो करवा रहें उनमें दलाल कोई नहीं को सभी स्ट्र लिडर्स ने उन्होंने अपना कोई गोडा नी लगाया शो में यहां पर हमारे क्या होता है कि जो आदमी शो करवा रहा है और अपना ही गोडा जिताने के लिए आगे लगा देता है यह गल्त बात है ऐसा नहीं होना चाहिए जो आदमी मैं शो करवा हूं फर्दिकार हो तो मेरा मेरा फर्द नहीं बनता कि मैं अपना गोडा जा अपना कोई बच्चा उस शो में मैं लगाऊं यह उन्होंने बहुत पॉजिटिव किया और एक सबसे बड़ी बात वहां स्टाट गलोरी में हुई के इंडिया के जो सबसे टॉप के ब्रीडर हैं जिन्होंने मारवाड को आज जहां वहां से उठाकर जहां तक लाएं जो लोग जिनको जिनको एबी सी प्रॉपर जिनको नौल जाए गोड़े की कहां से गोड़ा कैसा है रहना सरकुष वो जजज इस शो में थे और तीनों की आपस में यह नहीं कह सकते कि इनकी बहुत आपस में का गोड़ अपसंद है तो उन सब का अगर एक गोड़े पर आकर सहमती बनती है तो यह तो इससे बेटर और क्या जजमेंट हो सकती अगर उसको भी कोई पॉइंट आउट करे तो लाख लांत यार्ट वाड़े तो अंकल अगर बात करे हमारे सामने जो तीसरी गोड़ी खड को आप बड़े गोड़ों से भी ज्यादा मजबूत हैं इसके और बोडी स्ट्रेक्चर देखो इसका पुठा देखो कितना बारी है कितनी मजबूत गोड़ी है और मनिया देखो इसका कितना पतला नेक प्रफाइल और इसका कलर देखो कितना प्यारा है बहुत प्यारा कलर और बच्चे में तो भाई जुनीक कलर दिया मैं क्माल लाइट तेलिया बदामी नहीं बोल सकते हैं यह लाइट तेलिया कलर है इसका टांगें इसकी ब्लैक रहेंगी और थोड़ा सा लाइट तेलिया रहेगा यह और अपने गोल्डन रॉक से इसका मैचिंग देखो कितना ब नेक परफाइल और जब यह खड़ा होता है जी आगे वाली टांगे और नेक इसकी स्टेट लाइन में हो जाती है एकनम पूरा जैसे नाग करता है नाग की तरह जैसे नाग फंकार रहा हो ऐसे घड़ा होता है तो बच्चे की क्या अमरे अंकल अभी बच्चा तो अभी कु कुछ है ना दूसरे में ना तीसरे में तो कुछ बच्चे सहल के साफ से है करेंगे करना ही पड़ेगा ना बेचा किसी बच्चे घट्चे हो जाएगे मैं आपको बताता हूं देखो मेरा कोई बहुत जादा ऐसा नहीं है कि मेरे को गोडों से कुछ पैसा कमाना मैंने तो य यह लेकिन पैसा कमाने छोटी है के यार इंज्वाए करें लाइक का बेल्कुर यह तो जाती जा रही भागी जा रही है तो इसका जो है अभी मुव्मेंट उसको हम इंजवाय करें। तो मैंने गोडे के बच्चे को यह जो डूडी निया कि मेरे को इनको सेल करना नहीं को मेरी इट्रेक्शन बहुत चंगी हो तो मैं लो कोई ऐसा नहीं है कि सभी बेच नहीं है कोई गिफ्ट भी कर सकते हैं कुछ बेच भी सकते हैं सब कुछ है तो जो कोई एक तो अच्छे लगेंगे रख लेंगे अभी देखना मेरे पास थारां भी इस गोडिया है ना अब इस स सब्सक्राइब हो तो सर से कॉंटेक्ट कर सकता है डायरेक्ट तो सर मैं लाश्ट में एक बात और पूछना चाहूंगा जो नए लोग इस मार्केट में भी एंटर करते जा रहे हैं चाहन से वह यूथ हो या फिर जॉब करने वाले लोगो उनको एक यान की टॉप की क्या सल वाले लोग भी बहुत हैं जाब भी आप कोई गोड़ा खरीदो थोड़ा सोच समझ के किसी अच्छे आदमी से स्ला मश्वरा करके खरीदो जहां किसी जुम्मेदार आदमी से जो एक स्टैबलिश ब्रीडर हो जिसको पता हो के मेरे वर्ड का वैल्यू क्या है ऐसे आदमी स पास से आप गोड़ी लेते हो गोड़ा लेते हो बच्चा लेते हो तो कल को उसकी एक किज्जत है उसकी एक रिस्पोंसिबेल्टी उसके वर्ल्ड की वैल्यू है मैं यही कहना चाहूंगा कि किसी जुम्मेदार जो ब्रीडर है उसके उससे आप गोड़ा जाम बच्चा को कोई जो क्रीदना है उससे आपको क्रीदना चाहिए ओके थैंक्यू अंकर बहुत अच्छा लगा आपसे वीडियो में इतनी सारी जानकारी मेर को लगता ही बहुत सारी जानकारी हमने लोगों को दिये और आने वाले टैम में देते भी रहेंगे और बाकि हम लोगों की अगर देमांड हुई तो लोगों को अगले पार्ट में आपका जो फार्म का काम बैसे तभी कंप्लीट हुआ नहीं है आधा कंप्लीट हुआ है पर तब भी लोगों को हम एक वार आप फार्म बिजिट कराएंगे और उसके बाद में जब कंप्लीट हो जाएगा तब पूरा फार काम बिजिट कराएंगे ओके थैंक थैंक यू वाई तो